तुम मेरा साथ दो हमें सुराष्ट बनाए भारत का कोई भी पादरी और मौल भी सनातन धर्म की मंत्रों की तागत के सामने ठिक नहीं सकता है आगे शुर्धाम में महा यक्य संपन हो गया पता नहीं किस रोप में आगर नारायन मिल जाएगा बाबा का हिंदू राष्ट वाला विश्रन आगे बर चुका है नए प्रोग्राम का पोस्टर दिया गया अब मध्य प्रदेश के टीकम कड़ में बाबा के कारिक्रम का एलान हो गया है बाबा के भक्तों को बेसबरी से इंतजार अगले कारिक्रम का है लेकिन इस बार भक्तों में थोड़ी मायूसी है वजह यह तीकम गड़ में होने वाले कारिक्रम को दो दिन कम कर दिया गया है नो दिन तक चलने वाली रामकथा अब सिर्फ साथ दिन होगी वाबा का दिवे दर्वाद भी दो दिन ही रहेगा रामकथा के कारिक्रम में अचानक हुए इस फेर बदल के बाद कई सवाल उठ रहे है क्या धिरेंदर शास्त्री किसी परेशानी में है ये सवाल इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि धिरेंदर शास्त्री के भाई शालिकराम गर्ग विवादों में है शादी में गाली गलोच और फाइरिंग करते हुए शालिक राम कर्ग के दो वीडियों वाइरल है पुलिस ने शालिक राम कर्ग के खलाब केस दर्ज किया और बाबा कह चुके हैं इस मामले में कानून अपना काम करेगा लेकिन इस सफाई के बाद भी विवात खमा नहीं सुत्र बताते हैं भाई के खलाब केस दर्ज होने के बाद धिरेंदर शास्त्री अपने घर नहीं गए है धिरेंदर शास्त्री का भाई शालिक राम गर्ग भी गाउं में नहीं है तो क्या बाबा ने परिवार से खुद को अलग दिखाने के लिए घर से दूरी बनाई? क्या यही वज़े है कि बाबा परिशान है? हलाकि टीकम गड़ में प्रोग्राम में फिर बदल क्यों हुआ? इस पर कोई आपचारिक बयान नहीं आया है 25 फरवरी से फिर बाबा भक्तों के सामने होंगे और शायद तभी खुलासा हो पाए कि बाबा के मन में क्या चल रहा है?